Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे हमारे external affairs minister Jaishankar साहब अभी Pakistan गए हैं। वो गए हैं SCO Summit में पार्टिसिपेट करने के लिए ऑन बिहाफ ऑफ India. हम लोगों को पता ही है कि बहुत सालों से Pakistan के साथ जो India का रिलेशन है, इसमें ये जो SCO Summit है ये one of the most important होगा, क्योंकि अगर हम लोग पास्ट में चेक करें तो 2015 में सुषमा स्वराज जी हम लोग के external affairs minister थे और वो ही लास्ट गए थे Pakistan. उसके बाद से India के साथ Pakistan का जो रिलेशन है ये काफ़ी ख़राब होता था और India अपना जो कॉन्सेप्ट है टू टी, मतलब टेररिज्म और टॉक जो है वो पैरेलली रन नहीं कर सकता है, इसमें ही India कम्प्लीटली स्टिक रहे। आज भी अगर देखें तो इंडियन गवर्नमेंट का स्टैंड सेम है और देखा जाए तो 9 साल बाद India के तरफ से कोई मिनिस्टर Pakistan गए हैं और SCO Summit में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो नो डाउट ये one of the most important summit है। दुनिया में बहुत सारा कंट्रीज जो है उन लोगों को पता है कि India और Pakistan का रिलेशन क्या है और आगे जाके ये रिलेशन क्या ग्रो करेगा या फिर ये रिलेशन और भी ख़राब होगा, डिपेंड करता है ये SCO Summit पे। तो नो डाउट इसमें कोई बायलैटरल मीटिंग नहीं होगा, जबकि Pakistan के गवर्नमेंट के तरफ से बोला गया है हो सकता है कि बायलैटरल मीटिंग हो India और Pakistan के बीच में, मगर मगर जाने से पहले ही हमारे Jaishankar साहब अपनी तरफ से पूरा क्लियर कर गए कि हम मैं सिर्फ जा रहा हूँ SCO Summit में पार्टिसिपेट करने के लिए, नथिंग एल्स। आगे जाके क्या होगा या नहीं होगा ये तो दूर का बात है, मगर उससे पहले जब ये SCO Summit अटेंड करने के लिए हमारे Jaishankar साहब गए हैं, at that point of time बहुत सारा क्वेश्चन अराइज होता है। पहला जो क्वेश्चन है वो है India और Pakistan का रिलेशन। क्या ये SCO Summit के बाद India और Pakistan का जो प्रेजेंट रिलेशन है, जो हम लोग इतना साल से देखते आ रहे हैं, इसमें कुछ चेंजेस आएगा? दूसरा जो क्वेश्चन है, क्या ये SCO Summit के बाद जम्मू कश्मीर में जो टेररिज्म होता है या फिर जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हम लोग को देखने को मिलता है डिफरेंट टाइम में, क्या वो बंद हो जाएगा? तीसरा जो क्वेश्चन है कि ये जो SCO Summit हो रहा है इससे आगे जाके क्या चाइना सक्सेसफुल होगा ये जो SCO का ग्रुप है ये पूरा ग्रुप को एंटी वेस्ट ग्रुप में कन्वर्ट करने में, मतलब जो भी कंट्रीज है हर कोई एंटी वेस्ट हो जाएगा या फिर वेस्ट के अगेंस्ट में खड़ा रहेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें SCO के जो 10 मेंबर्स है, मतलब जो 10 मेंबर्स कंट्रीज है, क्या वो लोग एग्री करेगा एक साथ कि भाई हम लोग अगेंस्ट वेस्ट एक साथ स्टैंड लेंगे और हम लोग यूनाइटेड रहेंगे? तो चलिए डिस्कस करते हैं, मगर उससे पहले SCO के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। SCO का फुल फॉर्म है शंघाई ऑर्गेनाइजेशन कॉर्पोरेशन। 2001 में चाइना और रशिया के द्वारा SCO एस्टेब्लिश किया गया था और आज के डेट में अगर SCO को आप देखें, ये एक Eurasian political, economic, security and defence organisation है। SCO का हेडक्वार्टर्स चाइना के बीजिंग में और उज्बेकिस्तान के ताशकंद में है। इस ग्रुप में 10 मेंबर कंट्रीज, साथ ही साथ डायलॉग पार्टनर्स कंट्रीज, साथ ही साथ गेस्ट अटेंडीज कंट्रीज भी है। तो इस साल SCO का जो समिट है वो Pakistan होस्ट कर रहा है और Pakistan का बहुत ही ज़्यादा उम्मीद लगा हुआ है कि आगे जाके India और Pakistan का रिलेशन हो सकता है कि ये जो SCO Summit है इसके बाद इम्प्रूव करे। जैसे मैंने आपको कहा कि India के तरफ से हमारे external affairs minister Jaishankar साहब Pakistan गए हैं, वो अपने टीम के साथ गए हैं और ये जो समिट है ये 2 दिन का टोटल प्रोग्राम है जिसमें Jaishankar साहब अपने तरफ से ऑलरेडी स्पीच रख चुके हैं। आगे जाके हम लोग को बहुत उम्मीद है इस SCO Summit से, क्योंकि दुनिया जो है इस पे आंखें टिकाए बैठे। ऑन द अदर साइड अगर Jaishankar साहब से जब पूछा गया ये समिट में जाने से पहले एग्जैक्टली क्या ये समिट जो है ये आगे जाके India और Pakistan के बीच में कोई बायलैटरल टॉक स्टार्ट कर सकता है, तो Jaishankar साहब का कहना था कि भाई मैं तो जा रहा हूँ सिर्फ SCO Summit करने के लिए, कोई बायलैटरल टॉक का कुछ बात नहीं हुआ था, तो इसके वजह से हम लोग जाएंगे और SCO Summit में पार्टिसिपेट कर लेंगे और जो जो पॉइंट्स हम लोग को रेस करना हम लोग को लगता है वही सारा पॉइंट हम लोग SCO Summit के जो मेंबर्स हैं उन लोगों के सामने रेस करेंगे। एक्चुअली India बहुत क्लियर है अपना जो टू टी कॉन्सेप्ट है उसको लेके। India का कहना है कि टॉक और टेररिज्म जो है वो पहले ही रन नहीं कर सकता। अगर आपको बात करना है तो आप टेररिज्म को स्टॉप कीजिए, उसके बाद आप आइए, उसके बाद हम लोग आपके साथ बात करेंगे। मगर जब तक आप ये टेररिज्म कंटिन्यू करेंगे उसके बाद आप बोलेंगे कि हम लोग पीस टॉक करते हैं, ये कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं बनता। तो इससे एक बात तो क्लियर है कि जब तक Pakistan के तरफ से क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो या फिर टेररिज्म हो ये बंद नहीं होता, at that point of time India कभी भी बायलैटरल टॉक्स में नहीं जाएगा। और Jaishankar साहब भले ही SCO Summit में Pakistan चले गए, मगर Jaishankar साहब अपने तरफ से कोई भी स्टेप नहीं लेगा जिसमें India और Pakistan के बीच में बायलैटरल टॉक हो, जबकि टेररिज्म जो है वो कंटिन्यू चलता ही जा रहा है। तो नो डाउट डिपेंड करता है Pakistan के ऊपर। अगर वो लोग चाहते हैं कि India के साथ उन लोगों का बायलैटरल टॉक स्टार्ट हो तो ऑब्वियसली उन लोगों को टेररिज्म स्टॉप करना पड़ेगा। अगर टेररिज्म स्टॉप हो जाता है at that point of time India फिर से ये जो बायलैटरल टॉक है ये फिर से स्टार्ट कर सकता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था, क्या जम्मू कश्मीर में ये SCO Summit होने के बाद ये जो टेररिज्म है ये बंद हो जाएगा? कंप्लीटली डिपेंड करता है Pakistan के ऊपर। अगर Pakistan चाहता है या फिर Pakistan का मिलिट्री चाहता है कि आगे जाके India और Pakistan का रिलेशन जो है वो ग्रो करे और India का क्लीन एंड क्लियर कॉन्सेप्ट जैसे मैंने आपको बताया कि भाई जब तक टेररिज्म चलेगा तब तक कोई बायलैटरल टॉक नहीं होगा। अगर Pakistan के तरफ से ये टेररिज्म बंद हो जाता है at that point of time bilateral talk भी स्टार्ट होगा, साथ ही साथ जम्मू कश्मीर जो टेररिज्म है ये भी घट जाएगा। On the other side Jammu Kashmir एक बेटर प्लेस बन सकता है। तो नो डाउट ये डिसीजन जो है ये Pakistan गवर्नमेंट लेगा कि उन लोगों को क्या चाहिए, India के साथ बैठ के बात करना है या फिर जम्मू कश्मीर में क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म फैलाना है। आगे जाके उन लोगों का जो स्टेप होता है उसके ऊपर ही डिपेंड करेगा जम्मू कश्मीर में टेररिज्म किस लेवल पे जाएगा। नो डाउट इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से बहुत सारा स्टेप लिया है जिसके वजह से जो टेररिस्ट है ये पहले जैसा नहीं रहा। अभी अगर आप लोग न्यूज़ को फॉलो करते हैं तो आपको पता चलता है कि ज़्यादा टेररिस्ट को इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से शूट एट साइट किया जाता है। मतलब जब भी जो टेररिस्ट मिलता है तब जीरो टॉलरेंस के अनुसार उन लोगों को इंस्टेंट शूट किया जाता है, जो कि पहले हम लोग नहीं करते थे। तो नो डाउट इससे भी जम्मू कश्मीर का जो माहौल है ये काफ़ी बदल गया है। ऑन द अदर साइड कभी कभार एक दो जगह में कुछ इंसिडेंट होता रहता है, मगर Pakistan अगर चाहे ये जो बदमाशी है ये बंद कर सकता है आगे जाके, जिससे India और Pakistan का जो रिलेशन है वो भी ग्रो कर सकता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि भाई चाइना का जो कोशिश है कि एससीओ को कम्प्लीटली एक एंटी वेस्ट ऑर्गेनाइजेशन में कन्वर्ट करना, क्या चाइना इसमें सक्सेसफुल होगा?
प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें एससीओ में जो टेन मेंबर कंट्रीज है उनमें से ज़्यादातर कंट्रीज जो है वो चाइना का जी हुजूरी करता है। वो अपने तरफ से चाइना कुछ भी बोलता है, बोलता है हाँ हुजूर, हाँ हुजूर, हाँ हुजूर, जैसे हम लोग देखते हैं Pakistan को, क्योंकि आगे जाके इन लोगों को different type of economic help मिलता रहता है चाइना के पास से। ऑन द अदर साइड देखा जाए कुछ ऐसे भी कंट्रीज है जो चाइना का बात नहीं मानता है, जो अपना स्टैंड खुद लेता है। आज के डेट में अगर वर्ल्ड में जो इकोनॉमिक ऑर्डर है उसको हम लोग फॉलो करें तो नो डाउट India को आप हो सकता है कि थर्ड या फोर्थ पोजीशन में मानते हैं, और हो सकता है कि आप बोलेंगे ना भैया हम तो वो जो पुराना है ना उसको ही फॉलो करते हैं। तो जो भी हो आज के डेट में सबको ये पता है कि कंट्री लाइक India अगर कोई स्टैंड लेता है उसके पीछे बहुत सारे रीजन है, और डिफरेंट कंट्रीज जो है वो India को सपोर्ट भी करता है। India के साथ प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें वेस्ट का इतना कुछ मेजर कुछ इशू नहीं है। हाँ, हो सकता है कि कनाडा कुछ इशू कर रहा है, छोटा मोटा इधर से उधर से कुछ हो रहा है। ऑन द अदर साइड देखा जाए India के साथ यूएस का भी रिलेशन बहुत ही अच्छा है। इसके अलावा इसराइल को देखें तो इसराइल का भी रिलेशन अच्छा है, ईरान को देखें तो ईरान का भी बहुत अच्छा रिलेशन है। तो नो डाउट India क्यों एंटी वेस्ट बनेगा या फिर India क्यों चाइना को सपोर्ट करेगा अगेंस्ट यूएस, ये तो करना नहीं चाहिए। और India अपना जो स्टैंड है ये कम्प्लीटली हमेशा क्लियर रखता है कि भाई हम लोग जो है हम लोग अपने नेशनल इंटरेस्ट से इंटरेस्टेड है, जहाँ नेशनल इंटरेस्ट मिला वहीं हम लोग अपना टाइम जो है वहाँ इन्वेस्ट करते हैं, वहाँ हम लोग उसमें वर्कआउट करते हैं। अगर कहीं लगता है कि हम लोग का नेशनल इंटरेस्ट के साथ वो हम लोग कनेक्टेड नहीं है, वो इशू में हम लोग घुसते ही नहीं है। तो India कभी भी नहीं चाहेगा कि एससीओ एक एंटी वेस्ट ऑर्गेनाइजेशन में कन्वर्ट हो, और जिसके वजह से चाइना का ये जो कोशिश है, हो सकता है कि चाइना डिफरेंट कंट्री को कन्विंस करने का कोशिश करेगा by giving them their investment in their countries, या फिर जैसे कि हम लोग देखें ये जो एयरपोर्ट अभी इनोग्रेशन हुआ Pakistan में, जिसको चाइना ने कम्प्लीटली अपने तरफ से पैसा खर्चा करके Pakistan में बनाया, तो नो डाउट चाइना अपने तरफ से डिफरेंट टाइप ऑफ कोशिश करेगा। On the other side India कभी भी ये होने नहीं देगा, जिसके वजह से अभी हम लोग ये नहीं कह सकते कि एससीओ जो है ये एक एंटी वेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। इसमें डिफरेंट टाइप ऑफ कंट्रीज है, उनमें से कुछ कंट्रीज जो है वो चाइना को ज़्यादा सपोर्ट करता है और बहुत सारे कंट्रीज है जो अपना खुद का स्टैंड रखते हैं, जिसके वजह से चाइना का ये जो ड्रीम है ये इंस्टेंट अभी ये सक्सेसफुल नहीं होगा। एक्सेप्ट दिस हम लोग को जैसे पता है कि Jaishankar साहब जो है वो हमेशा अपने तरफ से अपना जो बोल है वो हमेशा बोल देते हैं, कहाँ बोलना है क्या बोलना है वो नहीं सोचते, वो, वो हमेशा India का जो नेशनल इंटरेस्ट है उसमें ही बात करते हैं, वो कभी भी नहीं सोचते कि मैं क्या बोल रहा हूँ या फिर कहाँ बोल रहा हूँ। इस बार अगर हम लोग Pakistan में देखें, Jaishankar साहब ने अपने तरफ से क्लीन एंड क्लियर अपना जो व्यू है वो एससीओ के सामने रख दिया, जिसमें उनका जो मेजर इशू उन्होंने हाईलाइट किया है वो है टेररिज्म। क्योंकि अगर टेररिज्म चलता है at that point of time कभी भी कोई कंट्री का तरक्की नहीं हो सकता है, डिफरेंट टाइप ऑफ इशू आएगा। On the other side terrorism को आगे एससीओ को हैंडल करना चाहिए।
इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें, Jaishankar साहब ने अपने तरफ से जो पीओके के अंदर चाइना और Pakistan मिलकर प्रोजेक्ट डेवलप किया है उसको लेके भी Jaishankar साहब ने ऑब्जेक्शन अपने तरफ से दिया है कि ये करना नहीं चाहिए था और ये जो है ये India कभी सपोर्ट नहीं करता है। इसके अलावा भी Jaishankar साहब ने अपने तरफ से genuine partnership, peace, stability for development and growth, cooperation must be based on mutual respect, Indian initiative and endeavours like DPI और women led development, ISA, CRDI, mission on life, GBA, yoga और भी बहुत सारे टॉपिक में अपने तरफ से अपना जो भाषण है वो SCO के सामने रखा है। आगे जाके हम लोग को देखना पड़ेगा कि डिफरेंट कंट्रीज जो है इसमें कैसे ये अप्रोच करते हैं, क्योंकि हम लोग को पता है कि SCO में ज़्यादातर जो कंट्रीज है वो चाइना का हाँ में हाँ मिलाएगा। On the other side India का ये सारा जो इश्यूज India ने अपने तरफ से रेज किया है इसमें कौन क्या बोल रहा है या फिर कौन क्या स्टैंड ले रहा है। ऑन द अदर साइड सबसे मेजर जो है Pakistan क्या स्टैंड ले रहा है ये भी हम लोग को देखना पड़ेगा। तो नो डाउट ये जो SCO Summit Pakistan में हो रहा है इसमें दुनिया अपने जो नज़र है वो टिका के बैठा है। आगे जाके इससे क्या आउटकम आता है या फिर क्या क्या कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है या फिर क्या क्या डील होता है डिफरेंट कंट्रीज़ के बीच में। और हम लोग भी देखेंगे ये समिट एंड होने के बाद कि India आगे जाके किस किस प्रोग्राम में शामिल हुआ है या फिर India आगे जाके कौन कौन से एग्रीमेंट में साइन भी किया है। तो जैसे ही इसका अपडेट आएगा मैं आप लोगों के लिए एक अलग सा वीडियो बना दूंगा। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और देखना है तो आप मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L को जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब भी सब्सक्राइब कर रहे हैं मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, क्योंकि वीडियोस जो है वो डिफरेंट टाइम में आता है। जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। On the other side channel में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलने वाला है। जैसे मैंने आपको कहा, जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहता है। ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।